Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पालक तड़का की रेसिपी, जो कि बहुत हेल्दी और टेस्टी और जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। So without wasting time let's move to the recipe. सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बंच यानी एक गड्डी पालक लिया है और इसे अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। हमेशा अच्छी तरह से वॉश करके ही साग वगैरह बनाया करेंगे, नहीं तो हल्की से भी मिट्टी पूरी रेसिपी को ख़राब कर देती है। तो चलिए अब इसे हम कुक कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम साग को कुकर में डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने साग को कट नहीं किया है। मैं ज़्यादातर स्पिनच वगैरह बिना कट किए ही बनाती हूँ, बस अच्छी तरह वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि जब हम स्पिनच को कट करके वॉश करते हैं तो काफ़ी सारे वेस्ट भी हो जाते हैं और साथ ही इनके जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं वो रिमूव हो जाते हैं। तो इसलिए हमेशा पहले पूरे साग के लीव्स को अलग करके साफ़ करके अच्छी तरह वॉश कर लेती हूँ और मैं इसी तरह से बनाती हूँ। और साथ में अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून भर कर अदरक बारीक कटी हुई और बारीक कटी हुई लहसुन डाल रही हूँ। इनका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है और वैसे भी अब ठंड का मौसम आ चुका है तो थोड़ा अदरक की क्वांटिटी बढ़ा देनी चाहिए। साथ ही मैंने डाला है दो हरी मिर्चों को बारीक काट कर और आधी टीस्पून हल्दी, और यहाँ पर नमक मैं एक टीस्पून इस्तेमाल कर रही हूँ। आगे जाकर अगर कम लगा तो आगे ऐड कर लेंगे। एक कप मैंने यहाँ पर पानी डाला है। अब इसका लिड लगाएंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम एक विसल आने तक कुक कर लेंगे। तो कुकर में एक विसल आ चुका है। अब इसे अपने आप हम ठंडा होने देंगे और तब तक इसके लिए हम तैयार करेंगे तड़का। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून भरकर घी। आप चाहें तो यहाँ पर किसी भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर घी से इसका फ्लेवर सबसे बेहतर आता है। फ्लेम को बिल्कुल धीमी आंच पे करेंगे और एक टीस्पून भरकर ज़ीरा ऐड करेंगे और साथ ही दो तेज़ पत्ता ऐड करेंगे और साथ में ऐड कर देंगे एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची यानी एक काली इलायची और दो हरी इलायची। अब इन सबको एक साथ एक मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे। साथ ही ऐड कर देंगे एक टीस्पून भरकर बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई एक टीस्पून लहसुन और इन दोनों को एक साथ एक मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे। और अब इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट कर बिल्कुल महीन चॉप किया है हमने। और अब इसे हल्का गुलाबी यानी ट्रांसलूसेंट हो जाने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है और उसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून ही मैं ले रही हूँ यहाँ पर तीखी लाल मिर्च पाउडर। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे टोटली स्किप कर दीजिएगा। आधा टी स्पून धनिया पाउडर और आधा टी स्पून ही मैं ले रही हूँ किचन किंग मसाला पाउडर। ये किसी भी सब्ज़ी के फ्लेवर को बहुत ज़्यादा इन्हांस कर देता है, इसलिए मैं थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। पानी जो मैं ऐड कर रही हूँ वो पालक को बॉईल करके जो पानी निकला है मैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ, प्लेन वाटर नहीं लिया यहाँ पर मैंने। और अब इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करके इसे हम एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे।
और ये हमारा मसालों का अच्छा सा पेस्ट तैयार हो चुका है। तो चलिए प्याज को देख लेते हैं। प्याज भी ऑलमोस्ट डन है, इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, अच्छी तरह से फ्राई भी हो गया है। तो अब यहाँ पर जो हमने मसाला का पेस्ट तैयार करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। और अब इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम पर एक अच्छा सा बॉईल आने देंगे। जैसे इसमें एक अच्छा सा बॉईल आएगा हम इसे धीमी आंच पर कर देंगे और मसालों के कच्चेपन के निकल जाने तक इसे फ्राई करेंगे। और ये देखिए मसाला भी बहुत अच्छी तरह से भुनकर तैयार है। इसे एक से दो मिनट के लिए और भुनेंगे और तब तक जो पालक है वो ठंडा हो चुका है और उसे मैंने मिक्सर के जार में निकाल लिया है। जो पानी था वो भी निकाला है साथ में और अब इसका बहुत ही अच्छा फाइन सा हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। तो चलिए इसका पेस्ट बना लेते हैं और इसमें पेस्ट को डाल देंगे और अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए। यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर हम इसे साथ में फ्राई कर रहे हैं। और अब इसे पंद्रह मिनट के लिए हम ढक कर धीमी आंच पर कुक करेंगे। तो इसे पकते हुए पंद्रह मिनट तक का वक्त हो चुका है। तो चलिए इसे खोल कर देख लेते हैं। और ये बहुत ही अच्छा सा पालक हमारा तैयार हो चुका है बनकर। देखिए बहुत अच्छी से इसमें खुशबू आ रही है, हेल्दी है, डिलीशियस है और ठंड का मौसम है तो यहाँ पर फ्रेश अभी पालक आपको मिलेंगे, तो ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। और ये हमारा पालक बिल्कुल अच्छी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। पालक एक ग्रीन लीफ वेजिटेबल है और ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, इसके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो इसे ठंड में फ्रेश मिलता है हमें, तो ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। और अब इसके लिए हम एक बहुत अच्छा सा तड़का तैयार करेंगे क्योंकि हम बना रहे हैं तड़का पालक। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर तड़का पैन ले लिया है और इसमें ऐड करेंगे भर कर दो टेबलस्पून घी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी रेसिपी बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी सी बने तो घी का इस्तेमाल कीजिएगा, तेल का इस्तेमाल मत कीजिएगा। और इसमें आप ऐड करेंगे एक छोटी सी प्याज बारीक कटी हुई, दो से तीन खड़ी लाल मिर्च, अदरक लहसुन बारीक कटी हुई और थोड़ा सा मैंने राई डाला है। आप चाहें तो पिंच ऑफ हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं नहीं कर रही हूँ। और अब इन्हें हम खूब अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। प्याज का कलर चेंज होने तक इसे हमें फ्राई कर लेना है। यहाँ पर गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया था क्योंकि घी बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और जब ये थोड़ा सा नॉर्मल हो गया तो मैंने गैस को ऑन करके बिल्कुल धीमी आंच पे रखा है और इसे पे फ्राई करेंगे। और ये देखिए सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। तो यहाँ पर गैस को मैंने ऑफ़ कर दिया है और आधी टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है जो कि इसको बहुत ही प्यारा सा तड़के को एक कलर देगा। तो ये हमारा बेहतरीन सा तड़का तैयार है। तो चलिए इसे अब अपनी रेसिपी पर ऐड कर देते हैं और उसे बनाते हैं और भी ज़्यादा लाजवाब और बेहतरीन। और ये देखिए सिंपल सादे से पालक में लग चुका है तड़का और इससे इसका लुक्स तो चेंज हुआ और ये और भी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बन चुका है। तो इसी तरह से टेस्टी, हेल्दी और डिलीशियस रेसिपीज़ को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे हिट ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching my video.